अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to Deeba's kitchen. Yummy and delicious recipes के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर क्लिक करिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहें। आप मुझे फेसबुक और INSTAGRAM पर भी फॉलो कर सकते हैं। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही सिंपल और जल्द बन जाने वाली रेसिपी शेयर करूंगी। आज हम बनाएंगे Afgahni omelette, जिसके लिए हमें बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। इसके इंग्रेडिएंट्स की रिटर्न लिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आइए शुरू करते हैं। Afgahni omelette बनाने के लिए हमें चाहिए पाँच अंडे, नमक स्वाद अनुसार, वन टीस्पून गोल मिर्च पाउडर, टू मीडियम साइज़ चॉप टमाटर, एक बड़ा प्याज चॉप किया हुआ, तीन हरी मिर्च बारीक कटी हुई। वैसे तो इस रेसिपी में हरी मिर्च नहीं डलती है, पर मैं यहाँ पे टेस्ट के लिए डाल रही हूँ। दो मीडियम साइज़ आलू, इसे मैंने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है ताकि ये आसानी से गल जाए। पैन में टू tbsp ऑयल डालकर इसे आप गरम कर लें। जब ऑयल गरम हो जाए तब आप इसमें आलू डालकर इसे दो मिनट के लिए फ्राई करें। अब आप इसमें प्याज को डाल दें और इसे एक मिनट भूनें, बहुत ज़्यादा देर नहीं भूनना है हमें। एक मिनट बाद हम इसमें टमाटर और हरी मिर्च डाल देंगे। साथ में इसमें आप हाफ टी स्पून नमक या फिर स्वाद अनुसार नमक डाल दें और हाफ टी स्पून गोल मिर्च पाउडर डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे कवर करके पाँच मिनट के लिए पकाएंगे लो फ्लेम पर, ताकि जो आलू है वो सॉफ्ट हो जाए। बीच-बीच में इसे खोल के चलाते रहें। देखिए आलू सॉफ्ट हो गया है। अब आप इसको चारों तरफ अच्छे से फैला लें।
अब इसमें थ्री टेबल स्पून पानी डालें ताकि आलू जो है वो नीचे से लगे ना। इसके ऊपर हम अंडे डाल देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखें। अब हम इसको बिल्कुल स्लो फ्लेम पर ही कुक करेंगे। सारा अंडा डालने के बाद आप इसके ऊपर नमक और गोल मिर्च पाउडर को स्प्रिंकल कर दें ताकि अंडा जो है वो फीका ना लगे। अब हम इसे हरी मिर्च और धनिया पत्ती से गार्निश करेंगे। और इसे कवर करके लो फ्लेम पर पाँच से सात मिनट के लिए पकने देंगे, जब तक कि अंडे अच्छे से कुक ना हो जाए। Afgahni omelette बनकर तैयार है। ये देखिए कितना डिलीशियस लग रहा है। इसे इस तरह से सर्व करें। इंशाअल्लाह दोस्तों, आपसे जल्दी मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।